दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। आ, आज मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों सबसे ज़्यादा कह लीजिए कि प्रभावित करने वाला दिन बकरियों को वो दिन होता है जब सर्दियों के मौसम में कभी-कभी बरसात होती रहती है या सर्दियाँ, जब सर्दी अपने चरम पर होती है, एक वो मौसम और एक बरसात के दिनों में बकरियाँ सबसे ज़्यादा कह लीजिए कि बीमार पड़ने की गुंजाइश बकरियों की सबसे ज़्यादा होती है। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि बकरियाँ सर्दी और बरसात के प्रति बेहद संवेदनशील होती हैं। इस समय में उनको बहुत ही ज़्यादा बीमारियाँ होने के चांसेस होते हैं, बच्चों में मॉर्टेलिटी होने के चांसेस होते हैं। कोशिश तो हमारी ये होनी चाहिए कि बकरियों की ब्रीडिंग ऐसे टाइम पे कराएँ कि जब बच्चे पीक ठंडक में पैदा ही ना हों। यानी अगर आपको बकरियाँ गर्भित करानी है तो आप ऐसे समय पर कराएँ कि उनका जो बच्चा देने का समय हो वो 15 दिसंबर के बाद और 15 जनवरी के पहले ना हो। या तो बकरियाँ नवंबर तक बच्चे दे के निपट जाएं या जनवरी के बाद बच्चे दें, ऐसे समय में उनको गर्भित कराना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी बकरियाँ बाहर निकली हुई हैं चराई करने के लिए। और जो मौसम ये चल रहा है, आज जनवरी की आठवीं तारीख है और मेरे सभी जानवर स्वस्थ हैं। ये जानवर स्वस्थ क्यों हैं, मैं ऐसा क्या करता हूँ और किस तरह का इनका शेड्यूल है, क्या मैं इनको खिलाता हूँ, वो सारी प्रॉपर जानकारी आपको मैं देने वाला हूँ। और आप भी ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे आपके जानवर भी स्वस्थ रहें, जल्दी से बीमार ना पड़ें, इसके लिए आप क्या करें वो भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये कि हमें प्रयास करना चाहिए कि जब भी हम गोट फार्मिंग शुरू करें तो हम अपने यहाँ की जो स्थानीय बकरियाँ हैं उनका चयन करें अपनी गोट फार्मिंग के लिए। इससे होगा ये कि जिस तरीके से एक देसी आदमी बीमारियों के प्रति ज़्यादा मजबूत होता है, जिस प्रकार उसका प्रतिरक्षा तंत्र काम करता है, उसी प्रकार जो देसी बकरियां होती हैं इनका भी प्रतिरक्षा तंत्र ज़्यादा मजबूत होता है। तो आप अगर देसी बकरियों का चयन करेंगे अपनी गोट फार्मिंग के लिए तो सबसे पहला फ़ायदा आपका ये होगा कि ये बकरियां बहुत ही कम बीमार पड़ेंगी और बीमार यदि कम पड़ेंगी तो आपका खर्चा भी इनके पीछे कम ही आएगा। सर्दी के दिनों में आपको जो जिस बात का ख्याल रखना है वो ये कि नीचे से बकरियों को सर्दी ना लगने पाए। नीचे से उनके बैठने के लिए चाहे आप किसी लकड़ी के तख्ते का तख्ते की व्यवस्था करें या गांव में जो धान की फसल होती है उसका जो बचा हुआ हिस्सा होता है, हमारे यहाँ पर उसे पैरा कहते हैं या पुआल कहते हैं, आपके यहाँ भी स्थानीय भाषा में कुछ ना कुछ कैसे कहते होंगे। उस धान के पैरा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। उस पर आप इनको बैठाएंगे तो इन्हें गर्माहट महसूस होगी, नीचे से इनको सर्दी नहीं लगेगी।
तीसरी चीज़ जो आपको खास ख्याल रखना है वो है इनके भोजन पानी, इनके चारे का। मैं इनको भोजन के रूप में अभी जब तक मेरे पास हरा चारा नहीं है, मेरे आसपास में पूरा आप वातावरण देख सकते हैं, जंगल है, तो इस जंगल में मैं खोल देता हूँ बकरियों को चरने के लिए। और शाम को जब लौट के आती हैं तो मैं उन्हें गेहूँ, चूनी, हल्दी और सरसों की खल, नमक, मेथी, ये सारी चीज़ें मिला करके देता हूँ। हफ्ते में एक दिन मैं नमक नहीं डालता हूँ और उसमें मीठा सोडा डा, डाल करके इनकी जानवरों को खिलाता हूँ, जिससे इनका जो पाचन तंत्र है वो भी मजबूत रहे और बकरियों को आसानी से ये पूरा जो दाना मिश्रण है वो हजम हो जाए। और यही कारण है कि जो भी हमारे जानवर हैं वो सब स्वस्थ हैं। दो तीन चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। एक तो ये कि चयन आप देसी बकरियों का करें अगर आपको गोट फार्मिंग की शुरुआत करनी है। दूसरी सावधानी आपको ये रखनी है कि इनका जो भोजन हो उसमें हल्दी और सरसों की खल, इन दोनों की ही मात्रा सर्दियों में आप बढ़ा दें। इनकी मात्रा बढ़ाने से जानवर और भी अच्छे तरीके से तैयार होंगे। तीसरी सावधानी आपको ये रखनी है कि आप बकरियों की ब्रीडिंग ऐसे समय पर कराएं कि जब बच्चे या तो नवंबर, पंद्रह नवंबर या तीस नवंबर तक के पहले पहले पैदा हो जाएं या जनवरी के बाद पैदा हों, ऐसे समय पर उनकी ब्रीडिंग कराएं तो सबसे बेस्ट टाइम रहेगा और आपके बच्चों में मॉर्टेलिटी कम आएगी। ये कुछ मोटी मोटी बातें थी जो मेरी अपनी समझ से आपको अपने गोट फार्मिंग के लिए अप्लाई करनी चाहिए। आगे भी जो मुझे चीज़ें समझ में आती रहेंगी मैं आपको ऐसे वीडियोस के माध्यम से बताता रहूँगा। कोई और शंका है आपको, कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में सवाल कर सकते हैं, मैं आपको उसका जवाब देने की देने का प्रयास करूँगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। आपको मेरा मेरे ऐसे वीडियोस कैसे लगते हैं आप मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और अगर अपने परिवार में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं, जिससे हमारे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आप सभी तक सबसे पहले पहुंचती रहे।